Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज की अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में payment voucher क्या है और उसमें transaction कैसे record करते हैं इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपको receipt voucher में transactions record करना बताया था उस वीडियो में महतुपुन बात ये थी कि transaction record करने के तरीके को हमने सरल और विस्तरत रूप में बताया है साथ ही Tele के features और configurations का भी उप्योग किया गया है और यही तरीका बाकी सभी vouchers के लिए भी है इसलिए हमारा आपसे निवेदन है कि receipt voucher की वीडियो को अवश्य देख लें आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक बार फिर से payment voucher के बारे में बता देते हैं जब व्यावसाए में नकदी या बैंक के माध्यम से कोई भी payment किया जाता है तो इस तरह की transaction की entry payment voucher में record की जाती है एक खास बात का धियान रखें यदि आपने cash purchase से संबंधित कोई payment की है तो वो इस voucher में नहीं आएगी और ऐसा इसलिए है क्योंकि टैली ने purchase के लिए अलग सी voucher बना रखा है transaction पहचानने वाली वीडियो में हमने payment voucher से संबंधित कुछ transactions चात लिए थे उन्हें हम यहाँ पर फिर से बताएंगे और उनके आधार पर payment voucher में transactions record करेंगे हमारा पहला transaction है दो जून को राम शर्मा को नकट 2000 रुपे उधार दिये हमारा पहला सवाल होगा इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं तो transaction को ध्यान से देखें यहाँ नकदी गई है तो यह हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं नकदी किसको दी है तो नकदी राम शर्मा को दी है यानि इस transaction से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं नकदी और राम शर्मा दूसरा सवाल है खाते किस प्रकार के हैं नकदी यानि cash का खाता real account है और राम शर्मा का खाता personal account दीसरा सवाल कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit राम शर्मा का अकाउंट personal account है और personal account के लिए नियम है debit the receiver यानि पाने वाले को debit करो राम शर्मा को हमने रुपे उधार दिये हैं तो राम शर्मा हुआ पाने वाला मतलब राम शर्मा का खाता डेबिट होगा अब हम देखते हैं दूसरे खाते को जो कैश का है cash गया है यह real account है और real account में जाने वाली वस्तू के लिए golden rule of accounting है credit what goes out यानि जो वस्तू व्यापार से जाए उसे credit करो इसका मतलब cash account credit होगा चलिए अब tally में इस transaction को record कर लेते हैं यहां हमने tally में अपनी company open कर ली है यदि आपको किसे निश्यत तारीख में बहुत से transactions record करना हूँ तो आप gateway of tally से current date बतल सकते हैं date के लिए f2 key press करें और आप जो तारीख चाहते हैं वो type करें जैसे हम 2 जून चाहते हैं तो यहां हमने type किया 2, 6 और enter press किया देखे current date 2 जून आ गई है आईए आप transaction record कर लेते हैं यहां हमें transactions के अंतरगत vouchers में जाना होगा और उसके लिए keyboard पर v key press करेंगे संभवत आपके सामने payment voucher ही खुला होगा पर यदि कोई दूसरा voucher खुला हो तो देखें right pen में सभी vouchers और उनके नाम के पहले उनके shortcuts दिखाई पढ़ रहे हैं payment voucher के लिए F5 key press करें ऐसा करते ही payment voucher creation screen open हो जाएगी अभी हम date पर है और date में वही तारीक दिखाई पढ़ रही है जो हमने current date में ली थी यहां हम आपको एक बात समझाना चाहेंगे मान लीजिए आपको किसी एक ही तारीक में कई transactions record करना है यानि आपको बार बार date बदलने की ज़रूरत नहीं है तो फिर बार बार date field पर क्यों जाएं date field पर जाने से बचने के लिए आपको configuration में कुछ change करना होगा उसके लिए F12 key press करें अब यहाँ show more configuration यदि no हो तो backspace key से उस पर जाएं और yes type करके enterprise कर दें अब यहाँ दिखाई पढ़ रहे options skip the date field during voucher creation को yes कर दें और फिर इस window को accept कर लें ऐसा करने से अब यह होगा कि भविश्य में आप जब भी कोई voucher बनाएंगे तो date field में करसर नहीं आएगा और जब भी आपको voucher की date बदलना हो तो date key shortcut key है F2 इसे press करके आप date बदल सकते हैं हमें 2 जून में ही voucher बनाना है इसलिए हम आगे बढ़ रहे हैं इसमें particulars में DR यानि debit उपर आ रहा है जबकि हमने receipt voucher में यहां पर credit लिखा हुआ दिखा था उसका कारण यह है कि Tally ने हमारी सुविधा के लिए payment voucher में उपर debit दिया है debit में हम जिसे रुपिया देते हैं उस leisure का नाम लेना होता है जैसे कि कोई party का account या कोई expenses account या fixed assets का account हो सकता है इसके बाद credit में हमने जिस तरह से रुपिया दिया है जैसे cash या bank के माध्यम से तो उसका account लेना होता है ध्यान रखें payment voucher में जिसे आप payment देते हैं उसका account हमेशा पहले आता है और वो debit होता है और जिस तरह से यानि जिस माध्यम से रुपिया दिया जाता है जैसे cash या bank account के माध्यम से तो वो बाद में आता है और credit होता है date के बाद हम DR पर आ गए हैं देखे right side में एक list of leisure accounts आ रही है पर इसमें राम शर्मा का नाम नहीं है क्योंकि हमने उसका leisure बनाया ही नहीं है तो ये leisure हम यहीं से बना सकते हैं उसके लिए alter और C keys को press करेंगे देखे लेजर creation window आ गई है नेम में हम रामशर्मा टाइप कर रहे हैं और चूंकि हमने ये रुपए उधार दिये हैं तो हम अंडर में loans and advances group select कर रहे हैं यदि आप group का नेने नहीं कर पा रहे हूं तो list of accounts की मदद ले सकते हैं अब control और A keys से इस window को accept कर लें देखे ऐसा करते ही debit में party का नाम आ गया है अब यहां पर amount डालना होगा amount डाल करके enter press करें enter press करते ही आप नीचे वाली line में आ जाएंगे यहां पर CR दिखाई पड़ रहा है और हमें यहीं चाहिए enter press करें अब यहां credit में पहले बताए अनुसार ले जो select करें हम cash account select कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही हमने जो राशी debit में लिखी थी वही राशी credit में भी आ गई है enter press करें अब narration में आपने उपर जो transaction किया है उसका संक्षिप्त विवरंट दे दें हमने यहां type किया being rupees 2000 loan given to Ram Sharma अब enter press करते हुए इस voucher को accept कर लें और अब skip key से वापस gateway of tally पर चलते हैं अब दूसरा transaction है 31 July को हमने State Bank of India का 3000 रुपए का check दे कर cycle खरीदी सबसे पहले प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं यह देख लेते हैं यहां cycle खरीदी गई है तो यह हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं cycle खरीदने के लिए payment किस तरह से किया गया है तो वो bank का check दिया है यानि payment bank द्वारा किया गया इस तरह हमने देखा कि transaction से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं cycle account और bank account यहां हमारा bank account से तातपर है State Bank of India से दूसरा सवाल है खाते किस प्रकार के हैं देखिए bank का खाता personal account है और cycle का खाता real account है हम इसे list of accounts की सायता से भी confirm कर लेते हैं यह देखिए bank का account personal account है और cycle का खाता real account है यहां हमने दोनों खाते किस प्रकार के हैं यह confirm कर लिया है अब तीसरा सवाल कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit cycle का खाता real account है और real accounts के लिए नियम है जो वस्तु व्यापार में आये उसे debit करो debit what comes in यहां cycle आई है मतलब cycle account debit होगा दूसरा खाता है bank का और यह personal account है personal accounts के लिए नियम है credit giver देने वाले को credit करो यहां bank से payment किया गया है मतलब देने वाला bank account है तो यह credit होगा जैसा कि हमने आपको list of accounts वाली वीडियो में बताया था हम उस तरीके से इसे confirm कर लेते हैं उसके लिए पहले हमें यह देखना होगा कि इस transaction का दोनों खातों पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है हमने bank से payment किया है तो bank का balance कम होगा साथ ही cycle खरीदी है तो cycle खाते का balance बढ़ेगा यह देखिए list of accounts में bank का खाता assets के अंतरगत आता है और इसका नियम है यदि balance decrease हो तो उसे credit करो अब cycle का account देखते हैं यह भी assets में आता है और इसके लिए नियम है यदि balance increase हो तो उसे debit करो इसका मतलब यह हुआ कि अब यह confirm हो गया है कि हमने golden rules of accounts की सहायता से जो नर्ने लिया था वो सही है चलिए अब tally में इस transaction को record कर लेते हैं accounting vouchers के लिए V press करें यहां payment voucher की window ही आ रही है क्योंकि अभी हमने इसके पहले payment voucher का ही उप्योग किया था यदि नहीं आ रही हो तो उसके लिए F5 की press करें देखे हमारा cursor date वाले field में नहीं रुका क्योंकि इसके पहले वाले transaction के समय हमने configuration में जाकर उसे change कर दिया था यहां हमें voucher की date बदलना है तो उसके लिए F2 की को press करना होगा अब यहां पर date डाल दें enter press करें DR में जिसको या जिस भी हाफ पर payment किया गया है उस ledger का नाम select करें जैसे यहां हम cycle account select करना चाहते हैं पर यह ledger हमने बनाया नहीं है नया ledger बनाने के लिए Ctrl और C की इसको एक साथ press करें ledger creation window आ जाएगी अब यहां पर ledger का नाम type करें enter press करें यहां under में fixed assets group select करें और फिर इस window को accept कर लें देखें ऐसा करते ही debit में account का नाम आ गया है अब हमें यहां amount डालना होगा enter press करें enter press करते ही नीचे वाली line में यहां अपने आप CR लिखा हुआ दिख रहा है enter press करें अब यहां credit में पहले बताए अनुसार ledger select करें हम State Bank of India select कर रहे हैं दिखें ऐसा करते ही हमने जो राशी debit में लिखी थी वही राशी credit में भी आ गई है अब enter press करें ऐसा करते ही bank allocation window आएगी जिसमें right side में एक list दिखाई पड़ेगी और यदि list ना दिखाई दे तो space bar press करें यहां list में कुछ transaction type दिखाई पड़ रहे हैं payment के अन्य transaction type देखने के लिए show more पर क्लिक करें या उस पर जाकर enter press करें ऐसा करते ही सभी transaction types दिखाई पड़ने लगेंगे इन में से आपने जिस भी तरह से payment किया है वो select करें हम check select कर रहे हैं अब enter press करते हुए instrument number पर आएं यहां आपने जो check दिया है उसका number type कर दें और फिर enter press करें instrument date में जिस तारीख का check दिया है वो तारीख type करें यहां by default voucher की तारीख ही आ रही है और यही हमें चाहिए यहां पर एक महतुपून बात का ध्यान रखें हमने transaction type में check select किया था इसलिए उससे संबंधे जानकारी मांगी जा रही है आप जो भी transaction type करेंगे यहां आपको उससे संबंधे जानकारी देना होगी तारीख type करने के बाद अब enter press करके आगे बढ़ें यहां पर narration type कर दें being rupees 3000 paid towards purchase of cycle yday state bank of india check number 12455 और अब इस voucher को accept कर लें अभी हमने payment voucher में जो transactions record किये हैं उन्हें हम day book में कैसे देख सकते हैं और इन transactions में हमने जो ledger उप्योग किये हैं उन पर इन transactions का क्या प्रभाव पड़ा यह हम आपको सभी vouchers को समझाने के बाद बताएंगी इस वीडियो में आपने payment voucher के बारे में जाना और इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि contra voucher क्या है और उसमें transaction कैसे record करते हैं दोस्तो हर वीडियो में हम कुछ नई बातें detail में समझाते हैं और बाद में उनका short में उप्योग करते हैं यदि आप चाहते हैं कि आप कोई भी उप्योगी बात सीखने से बंचित न रह जाएं तो क्रप्या सभी वीडियो को order में ही देखें करते हैं